उपमुख मंत्री राजयर्शुक्ल ने निर्माडा दिन सीधी सिंग्रवली हाईवे का निरिक्षण किया उपमुख मंत्री ने बहरी गोपत पुल करत हुआ दिवसर तथा बर्गमा के निर्माडा दिन सड़क का निरिक्षण किया गोपत पुल का निरिक्षण करते हुए उ कुनत गोपत पुल की दो लेन का निर्माड लगभद पूरा हो गया है सीधी की ओर लगभद 280 मीटर तथा सीग्राउली की ओर 100 मीटर पुल की एप्रोच रोड एक माहे में बना दे कुनत पुल गोपत जो की 15 फरवरी से आवागमन शुरू करा दे सीधी से सीग्राउली इस पूरे छेत्र के लिए जीवर रेखा है इस महत्रपुड फोर लेन सडक के अधिकांस भाग का निर्माड पूरा होने की कगार पर है इसके दो लेन का काम 15 फरवरी तक पूरा करा दे जिससे आवागमन शुरू हो जाए बाहां चालकों को होने वाली कटनाई या दूर हो केर और राज सब्कार लगातार प्रयास कर रही है जिसके कारण निर्माड कारे में गती आई है इसके निर्माड कारे की हर मायक की समिक्षा की जाएगी किसी कुछेत्र में विकास में सडक मार्ग रेल मार्च में हवाई सेबा सुन वोजाएं रिवा और सीधीहाईवे में बी स्वीशतरी तनल का द्वा δिमार्ट किया गया है इसी सग्रह्तों के इन महत्ら कुनंक निताथ के ये प्रदेशत देि डिक नदिक के जुगदाहा पुल के चतिना स्थोने की जानकारी थी, उप मुख मंत्री ने अधिकारियों को जुगदाहा पुल का निर्माट 30 जून तक पूरा कराने की निर्देश दिये हैं, उन्होंने कहा कि बहरी से हर्मना बहुत मात्पुन मार्ग है, इसे से ख्षेत्व के लोग सीने प्रयाग राच जातें, तैस समय सीमा में पुल का निर्माट कार पूरा कराएं, वहीं उप मुख मंत्री ने निर्माटा देन कर्थुआ पुल का भी दिरुक्षण किया, उप मुख मंत्री ने तेवसर में नव निर्वाचित विधायक सिहावल विश्वमित्र पाठक के निजनिवास जाकर उसे सौजन भेट कि पाठक में क्षेत्र के विकास गत्विद्यों तथा विक्सित भारत संकल प्यात्रा की गत्विद्यों में मुख मंत्रीस्त को अबगत कराया